हेलो फ्रेंड्स, हर हर महादेव। आप सभी को आज की वीडियो में आपको दिखाने वाली हूँ अपने varanshi शहर का एक और अलग सच्चाई। जी हाँ फ्रेंड्स, मैं हमेशा बोलती रहती हूँ कि varanshi शहर ऐसा है तो वैसा है, अच्छी अच्छी बातें मैं दिखाती रहती हूँ। कुछ अच्छी बातें तो हैं तो कुछ कमियाँ भी हमारे शहर में हैं। जैसे कि अभी आप देख पा रहे हो यहाँ पर इतना ज़्यादा जाम लगा हुआ है और ये जाम क्यों लगा हुआ है ये भी सुनिए आप। तो हमारे शहर में आ रहे हैं आज डीएम साहब, तो डीएम साहब के आने की खुशी में इस तरह से रास्तों का पूरा ब्लॉक कर दिया गया है। ये आप देख सकते हैं, यहाँ टोटो वालों को, ऑटो वालों को और बड़े-बड़े वाहनों को रोक दिया गया है। किस जगह से जाएंगे, किस जगह से वो आएंगे, कैसे निकलेंगे, के रास्ते दिखाई दे रहे हैं आप लोग को। जो लोग पैदल चल रहे हैं उनका भी चलना मुहाल हुआ है। बहुत ही बुरी स्थिति हो जाती है अगर कोई मिनिस्टर वगैरह हमारे शहर में आ जाए तो। ये देख सकते हैं इस तरह से रास्तों को एकदम खाली किया गया है। ये देख सकते हैं बस इधर के रास्ते से ये टू व्हीलर आ रहे हैं और कुछ देर के बाद इन फोर व्हीलर को भी आने की अनुमति, मतलब उधर से तो आ सकते हैं, पूरा घुमा करके ले करके आना है, लेकिन सामने से लेकर के नहीं जाना है। तो काल भैरव मंदिर दर्शन करने के लिए हमारे डीएम साहब आए हुए हैं। शनिवार का दिन है और काल भैरव मंदिर दर्शन करने के पूरा घुमा करके देख सकते हैं किस तरह से वो वाहन घुमा करके लेके जा रहा है, सामने से लेकर के नहीं आ रहा है, सामने से लेकर नहीं जाना है, पूरा घुमा के लेके जाओ, लेकर के आओ तो ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए ये काल भैरव मंदिर है, मैं आपको दिखा रही हूँ। काल मंदिर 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 के रास्ता मैं आपको दिखा रही हूँ। और ये देख सकते हैं क्या ही यहाँ पर सिर्फ जो बहुत ही मुश्किल से यहाँ पर टू व्हीलर को वो भी इक्का दुक्का आने की अनुमति मिल पा रही है। ये देख सकते हैं यहाँ पर सिक्योरिटी कितनी टाइट की गई है और टाइट हो भी क्यों ना भाई, ये डीएम साहब आ रहे हैं, फिर ऐसी ऐसी बात थोड़ी है। तो बहुत जल्दी हमारे ये काल भैरव मंदिर का जीर्णोद्धार होने वाला है। बहुत जल्दी जितने मकान यहाँ पे हैं जो कि मेन रोड पर है, इनको तोड़ करके मंदिर को और भव्य किया जा, जाने वाला है। ये काम भी बहुत ही जल्दी होने वाला है। काफ़ी लोग अब काल भैरव मंदिर भी आने लगे हैं। जो भी दर्शन विश्-, विश्वनाथ जी करते हैं वो काल भैरव मंदिर भी ज़रूर ज़रूर से आते हैं। तो देख सकते हैं बहुत जल्दी यहाँ भी, भी बहुत जल्दी बनने वाला है। और कुछ चीज़ें यहाँ आपको बिकती हुई दिखाई दे रही होंगी पूजा पाठ से संबंधित। ये काल भैरव मंदिर का मैं दृश्य आप सबको दिखा रही हूँ। और बहुत परेशान हम हो गए, हमें गलियों से हो करके जाना पड़ा आज दशाश्वमेध की तरफ। और बहुत परेशान होकर मैंने ये वीडियो बनाया कि नहीं भाई ये भी जानकारी होनी चाहिए हमारे दर्शकों को किस तरह से अगर कोई डीएम वगैरह आ जाए तो कितनी बुरी हालत हो जाती है। और देख सकते हैं हम चौक की तरफ आ चुके हैं, यानी कि हम आ चुके हैं विश्वनाथ मंदिर के पास। यहाँ देखिए यहाँ पर गेट नंबर चार दिखाई दे रहा होगा और यहाँ पे हमारे महादेव जी विराजमान हैं। हेल्पलाइन के लिए काफ़ी जगह जगह पर बूथ भी लगे हुए हैं जिनसे आप हेल्प ले सकते हो। और सिर्फ टू व्हीलर वाहन को ही जाने की अनुमति मिल रही है, बल्कि बड़े-बड़े वाहन को तो बिल्कुल ही मना कर दिया गया है, वो जा आ नहीं सकते।
तो बहुत ही यहाँ पर जाम वगैरह लग जाता है, बहुत दिक्कत होती है जाने आने वालों को, क्योंकि काफ़ी बाहर से, बाहर बाहर से व्यक्ति आ रहे हैं। और देख सकते हैं ये रात का समय है, रात की रिटर्निंग थी हमारी और रात के समय दिखा रही हूँ आप लोगों की। ये देख सकते हैं ये जो हमारा चौराहा है maidagin चौराहा, किस तरह से लोगों ने ख़राब कर रखा हुआ है। इस तरह से कोई जगह है सोने की, बैठने की, मेन चौराहे को एकदम लोगों ने ख़राब करके रखा हुआ है। जहाँ एक तरफ हमारी जो ड्रीम प्रोजेक्ट को हाथ में लिए हुए हमारे मोदी जी इतना ही ज़्यादा काम कर रहे हैं, वहाँ हमारे जो कि जनता है वो बिल्कुल भी नाक में दम कर रखी है। किसी तरह से ख़राब कर देना है, कुछ भी अच्छा रहने नहीं देना है। मतलब क्या ही बोले जाए, अपने हैं, अपनों को कुछ कहना अच्छा तो नहीं लगता, लेकिन हम सच बताएँ तो बहुत ही बेकार अ, मतलब बहुत ही ऐसे ऐसे कुछ लोग होते हैं ना जो चाहते हैं कि कुछ आगे बढ़ना ही नहीं चाहते। वो किस तरह सोचते हैं कि चीज़ों को ख़राब कर दें, कहीं पे पान की पिक दिखाई देगी आपको तो कहीं उनके ही चुनाव चिन्ह जो हाथ से खुश करके दीवार उखाड़ना, मतलब कुछ भी ख़राब करना है तो करना है। तो ये रात के आठ बजे का मैं समय दिखा रही हूँ आप लोगों को, देखते कि इस समय भी रास्तों को किस तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं जाम लगा हुआ है। और ये विशेषगंज का एरिया है जो आप देख पा रहे हो। और विशेषगंज के एरिया में रात में आठ बजे आओ, सात बजे आओ और आपको जाम ना मिले, बहुत ही नामुमकिन सी बात हो जाएगी। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ आपको हमेशा हमेशा ही जाम तो मिलना है, आप टाइम थोड़ा अधिक लगाया करिए।
अच्छा रहा ऐसे अच्छा लग रहा है।
अभी आप देख पा रहे हो, ये मैं आपको प्रहलाद घाट का एरिया दिखा रही हूँ कि अभी भी यहाँ पर भी काम होना बाकी है। काफ़ी कूड़ा कचरा यहाँ फेंका रहता है जो कि रास्तों को बिल्कुल ख़राब कर रहा है। जहाँ जी ट्वेंटी की इतनी तैयारियाँ चल रही हैं, पूरे ही शहर को चमकाया जा रहा है, वहाँ कुछ जगह ऐसे भी हैं जहाँ पे काम होना बाकी है। देखते पत्थर वत्थर भी रखे गए हैं कि रास्तों में लगाना जाना लगाया जाने वाला काम बाकी है। और ये जो आप दीवार देख पा रहे हो, ये यहाँ पर देख सकते हैं अभी ये कुछ दिन पहले यहाँ पेंटिंग्स का काम हुआ था और अभी आप देख पा रहे हो कि कितनी जल्दी वो ख़राब हो गया है। बहुत कुछ लोग ऐसे भी होते हैं ना कि मतलब काम बिगाड़ना जानते हैं, काम करना तो बिल्कुल उनको आता ही नहीं है। तो देख सकते हैं अब बहुत जल्दी यहाँ पर अगर किसी ने दीवार ख़राब किया तो उसके लिए भी कार्यवाही की जाएगी, ये भी नियम बन चुका है। तो कृपया आप इन दीवारों को जहाँ पेंटिंग्स हो चुकी है उनको ख़राब ना करें। ये आप जान लीजिए सरकार की निगाहें लगी हुई है आपके ऊपर, अगर आपने ख़राब किया तो आपको पेनल्टी भी लग सकती है। सो अभी हम आगे बढ़ते हुए अब हम चल रहे हैं राजघाट की तरफ और वहाँ का भी दृश्य दिखाते हैं आपको। जिस रात में साढ़े आठ बज चुके हैं और रोड कितने चौड़े और कितने साफ हो चुके हैं, लाइटिंग्स कितनी चमक रही हैं और अभी भी सामान कुछ चीज़ें रखी गई हैं, काम होना बाकी अभी भी कुछ जगहों पे है। और ये राजघाट में दिखा रही हूँ आपको, ये अभी तो जहाँ मैं खड़ी हूँ ये तो भदोही चुंगी है, आगे बढ़ते जाएंगे तो आपको राजघाट मिलेगा। और ये देख सकते हैं यहाँ भी जाम वाम लगा रहता है हमेशा ही। ये रास्ता सिंगल है, ये मुगल सराय और रामनगर आपको ले जाएगा। तो देख सकते हैं जी ट्वेंटी का अभी भी यहाँ पर रखा हुआ है, सारा इंतज़ाम किया गया है। और ये बहुत ही बड़ा ये आयोजन होने वाला, एक तो हो गया, दूसरा अभी फिर होने वाला है, बहुत ही जल्द होने वाला है। तो देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ। बच्चे तो बच्चे बड़े भी हैं जो कह सकते हैं कि थोड़े से बेवकूफ़ टाइप के होते हैं। तो देखिए ये जैसे सेल्फी पॉइंट बन चुका है, हर कोई आ रहा है तो यहाँ फ़ोटो और एकदम चढ़ चढ़ के फ़ोटो खिंचवाना है उनको, घोड़े के ऊपर तो यहाँ पर जिराफ के ऊपर चढ़ के ही फ़ोटो खिंचवाएंगे तो फ़ोटो उनकी अच्छी आएगी, वरना अच्छी नहीं आएगी। तो ये जी ट्वेंटी का यहाँ पर जो बना हुआ है ये पूरा ये लोग ख़राब करके ही मानेंगे, ऐसे ये लोग मानने वाले नहीं हैं। तो देख सकते हैं किस तरह से पूरा ही रोड को चमकाया गया है। लाइटिंग वाला काम आपको कैसा कहीं नहीं जो नहीं मिलेगा, हर जगह लाइटिंग लाइटिंग आपको दिखाई देगी, बहुत ही अच्छे। और पूरी जो साइड में जो दीवार थे वहाँ पूरा पत्थर वत्थर लगा दिया गया है। हर तरफ काम है, हर तरफ प्रोग्रेस दिखाई दे रहा है, पर कुछ जगह ऐसी भी है जहाँ काम होना बाकी है। कोई नहीं, जल्दी वो भी काम हो जाएगा। तो आगे बढ़ते हुए हम चल रहे हैं नमो घाट की तरफ और वहाँ का भी आपको भी हम दृश्य दिखाने वाले हैं। ये देख सकते हैं ये लाइटिंग आपको हर जगह दिख रही होगी, हर तरफ दिख रही होगी। हम आ चुके हैं मालवीय पुल पर और यहाँ का मैं दृश्य दिखा रही हूँ आपको कि रात में नाइट व्यू कैसा लगता है हमारे नमो घाट का। ये देख सकते हैं लाल पीली बत्तियां जल रही हैं और कितना ही सुंदर लग रहा है। आप मालवीय पुल से राजघाट की तरफ देखेंगे तो बड़ा ही सुंदर लगता है। ये देख सकते हैं ये हमारा मालवीय पुल है जहाँ हम चल रहे हैं। सो फ्रेंड्स, आज मैंने आपको दिखाया अपना छोटा सा ब्लॉग। I hope पसंद आपको आया होगा, जानकारी मिली होगी आप लोग को। और इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं।